चाइना चाहे कितनी भी कोशिश कर ले, लेकिन आईएनएस कलवरी को हरा नहीं पाएगा। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं कि चाइना अब कोशिश कर रहा है पाकिस्तान को submarine सप्लाई करने की, और टारगेट भी दिया गया है 2028 तक हम 8 submarine पाकिस्तान को सप्लाई कर चुके होंगे, ऐसा कहना है चाइना का। चलिए कंपैरिजन करते हैं कि चाइना किस टाइप की submarine अभी सप्लाई कर रहा है और फिर 2028 तक अगर सप्लाई कर भी देगा तो इंडिया पे उसका क्या इन्फ्लुएंस पड़ सकता है। एक्चुअली ये जो submarine सप्लाई की जा रही है इसका कंपैरिजन इंडिया के Kalavari submarine से किया जा रहा है। सवाल ये भी है कि क्या ये कंपैरिजन लाजमी है, अभी के टाइम पे अपर हैंड क्या है और इंडिया का strategic point for future reference वो क्या हो सकता है, ये सब आज की वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं। यहां देखिए खबर क्या आती है, पाकिस्तान को एक न्यू hangor class जो है submarine मिली है। देखिए submarine का काम क्या होता है, ऑब्वियसली पानी के नीचे जाना और आपकी किसी भी नेशन के बेसिकली चीजों को न्यूट्रलाइज करना या फिर वहां की इंफॉर्मेशन को गैदर करना या फिर छुपे रहना और राइट टाइम का इंतजार करना, तो यही काम है submarine का। और पाकिस्तान के अंदर submarine के लेवल पे टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट ना के बराबर है, लेकिन हाँ अब चाइना इसकी मदद कर रहा है। सिचुएशन ये है कि यहाँ पे फर्स्ट submarine जो है वो आपके पोर्ट से, पोर्ट ऑफ वुहान से बेसिकली लॉन्च के लिए तैयार है और ऐसा टारगेट है कि बाय 2028 इस टाइप की पाकिस्तान नेवी के अंदर लगभग 8 submarine जो है वो इंडक्ट की जाएंगी। और फर्स्ट hangor class submarine जो कि चाइना ने बनाई है पाकिस्तान के लिए, वो आपकी वुहान शिपयार्ड से अप्रैल 26 को लॉन्च कर दी गई है। अब इसका कंपैरिजन कहां पे किया जा रहा है, जो hangor class है वो इंडिया के Kalavari class से कंपैरिजन किया जा रहा है। सवाल ये है कि कंपैरिजन कितना लाजमी है और अगर है तो इंडिया को क्या स्टेप लेने चाहिए जिससे कि हम बेटर परफॉर्म कर सकते हैं अंडर these scenarios. देखिए एक तो इंपॉर्टेंट न्यूज ये निकल के आ रही है, जो पाकिस्तान को hangor class submarine मिल रही है वो चाइना की टाइप 39A submarines के लगभग सेम ही है और ऐसा कहना है यूएस डिफेंस सिस्टम का। अब इस submarine के बारे में थोड़ा कुछ जानने की कोशिश करते हैं। जैसा मैंने बताया कि चाइना की टाइप 39A yuan class से इस submarine की काफी रिजेम्बलेंस मिलती है, तो ये submarine जो है वो diesel-electric attack submarine है। अब इस वर्ड पे थोड़ा सा फोकस करने की जरूरत है। Diesel-electric इसका क्या मतलब होता है? देखिए ये है आपका प्रपल्शन फ्यूल कि किस फ्यूल के बेसिस पे ये submarine जो है आपकी वो चलने वाली है। <clears throat> जब डीजल फ्यूल की हम बात करते हैं ना, उसको बर्न करने के लिए आपको एयर की रिक्वायरमेंट होती है। अब आपको पता है submarine का काम तो है स्टील्थ टेक्नोलॉजी वाला, मतलब छुपे रहना पानी के अंदर। उस टाइम पे फिर ये डीजल फ्यूल का यूज कैसे कर पाएगी, इसलिए ये Diesel-electric है, मतलब कुछ टाइम के लिए इसको सरफेस पे आना पड़ेगा, फ्यूल बर्न करेंगे, इलेक्ट्रिक एनर्जी स्टोर करेंगे और वापस से चले जाएंगे, ये प्रोसेस चलता रहेगा। और ये जो आपका Hangor नाम दिया गया ना, ये पीएनएस Hangor के नाम से दिया गया है, जो कि अभी डीकमीशन कर दी गई, ये पाकिस्तान की नेवी में पहले से देखने को मिलती थी। और 1971 के वॉर के अंदर इसका काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल था पाकिस्तान की नेवी में, क्योंकि हमारी जो आईएनएस कुकरी थी उसको बेसिकली डिसबैंड करने में इसका काफी बड़ा रोल था। Diesel-electric मैं आपको बता चुका हूं, ये मोड ऑफ प्रपल्शन होगा, डीजल भी है इलेक्ट्रिक भी है, तभी ये submarine का काम कर पा रही है, अदरवाइज तो ये सरफेस पे ही रहती और सरफेस पे submarine का कोई खास मतलब बनता नहीं है। अब सवाल ये आता है यहाँ पे कि ये जो hangor class submarine है इसके अंदर कितने डीजल इंजन है? चार डीजल इंजन यहाँ पे देखने को मिलते हैं। अब इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी है, इसको क्या बोलते हैं? एयर इंडिपेंडेंट प्रपल्शन, AIP। देखो होता क्या है, जब कोई missile sorry submarine diesel electric होती है ना, तो वो डीजल पे चलती है, दो से पांच दिन के बीच में ये submarine वाटर के अंदर रहेगी और वापस से इसको सरफेस पे आना पड़ता है। लेकिन जब ये एयर इंडिपेंडेंट प्रपल्शन टेक्नोलॉजी के साथ होती है तो इसका एक्सटेंशन जो है वो बढ़ जाता है अंडर वाटर रहने का, मतलब पंद्रह से बीस दिन अब ये अंडर वाटर रह पाएगी। ऐसी टेक्नोलॉजी इसके hangor class के अंदर डाली गई है। जो अटैक होगा इस submarine से, तो बेसिकली ये जो अटैक है ये आप ये मान के चलो कि इसके अंदर 21 इंच टॉर्पेडोज देखने को मिलते हैं, ट्यूब्स देखने को मिलती हैं, मतलब यहां से मिसाइल जो है वो निकल सकती है। 621 इंच टॉर्पेडो देखने को मिलते हैं जो कि आईएनएस कलवरी के ऊपर भी हैं। ठीक है, अब थोड़ी देर में हम इसका कंपैरिजन करने वाले हैं इंडिया की आईएनएस कलवरी के साथ में, फिर देखेंगे कि एक्चुअली क्या इंपॉर्टेंस और क्या सिग्निफिकेंस यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो ये तो आपकी submarine हो गई जो अब पाकिस्तान को डिलीवर हो चुकी है एक, लेकिन आठ होंगी बाय 2028, ये कहना है चाइना का। अब कंपैरिजन करते हैं आपके इंडियन क्लास से। जब इंडियन क्लास से कंपैरिजन आता है तो पहली सबसे चीज है नंबर कि हमारे पास आईएनएस कलवरी कितने हैं नंबर में। तो हमारे पास करंटली छह हमारी submarines अंडर ऑपरेशन है। बाय 2030 इंडिया का टारगेट है कि हम तीन और एड ऑन कर देंगे, मतलब जब पाकिस्तान के पास में आठ होने का टारगेट है, अभी तो पाकिस्तान के पास एक ही है, छह हमारे पास ऑलरेडी ऑपरेशनल है, मतलब यहां पे हम काफी ज्यादा एडवांटेजियस हैं। दूसरा, पाकिस्तान की जो hangor class है वो डायरेक्ट काउंटर पार्ट है इंडिया की आईएनएस कलवरी का, ये मानना है चाइना का, लेकिन यहाँ पे कुछ डिफरेंसेस हैं। हाँ, कुछ केसेस में आपका hangor class एडवांस है और कुछ केसेस में आईएनएस कलवरी भी एडवांस है। अब देखते हैं कि उस पे इंडिया का सॉल्यूशन क्या है। देखिए, सबसे पहले साइज और डिस्प्लेसमेंट के कंपैरिजन करूं तो 1775 टन आईएनएस कलवरी डिस्प्लेस कर सकती है और जिसकी लेंथ जो है 67.5 मीटर लॉन्ग है। यहीं पे आपकी hangor class की लेंथ है 76 मीटर लॉन्ग और लिटिल वाइडर भी है हमारे कंपैरिजन में 8.5 मीटर। और इसका अगर मैं डिस्प्लेसमेंट बात करूं तो 2800 टन, मतलब कैपेसिटी भी यहाँ पे हमें ज्यादा देखने को मिल रही है, मतलब इस पैरामीटर पे तो ये आईएनएस कलवरी से बेटर परफॉर्म कर रही है। दूसरी, सबसे बड़ा काम क्या था एक submarine का? AIP, एयर इंडिपेंडेंट propulsion. अगर उसके पास है तो वो 15 दिन तक आपका क्या हो जाएगी, स्टील्थ टेक्नोलॉजी को यूज करेगी, मतलब छुप पाएगी, ये हो सकता है। तो हम अगर बात करें तो इंडिया करंटली AIP technology को नहीं पोजेस करता है और ये एक नेगेटिव पॉइंट है, काफी बड़ा नेगेटिव पॉइंट है। लेकिन Diesel-electric प्रपल्शन तो हमारे पास भी है, 2 से 3 दिन तो हमारी submarine भी अंडर वाटर रह सकती है। सवाल अब हमारे पास ये है कि submarine का जो आपका यूएसपी होता है वो तो यही है कि वो कितनी कैपेबिलिटी रखती है अंडर वाटर रहने की, क्योंकि अगर वो सरफेस पे आ गई तो फिर एनिमी कंट्री को वो आसानी से विजिबल होगी। और ये यहाँ पे हमारी कलवरी जो है वो थोड़ा सा लैक करती है, बट स्टिल इंपॉर्टेंट पता है क्या है, ये जो AIP technology है इसका हम इन हाउस डेवलपमेंट कर रहे हैं, मतलब इंडिया खुद इसका डेवलपमेंट कर रहा है एंड वेरी सून हम इसको अचीव भी कर लेंगे। मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान जो कि चाइना पे डिपेंड है, and you know the nature of China very well, वो यहाँ पे इंडिया के अंदर submarines अपने आप डेवलप हो पाएंगी आपकी एयर इंडिपेंडेंट प्रपल्शन के साथ में। अब इंपॉर्टेंट एक और चीज है कि जो आपके Diesel-electric हैं, जैसा मैंने बताया कि वो 2 से 5 दिन रहते हैं, तो वहीं AIP 15 से 20 दिन होगा। अभी के टाइम पे yes no doubt Hangor class आगे है, बट नंबर तो अभी एक ही है। India have 6 submarines, but still India is working on the development of this AIP technology, AIP system, तो हमारे लिए ये काफी कन्वीनियंट हो जाएगा। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे है, अगर आर्मामेंट की बात की जाती है तो नो डाउट हमारे पास भी क्या है, 621 इंचेस आपके Kalavari class जो है इसके पास 621 इंचेस टॉर्पेडोज देखने को मिल जाते हैं, लेकिन वो है जर्मन मेड, ठीक है। इनके अंदर MICA technology, anti air missiles देखने को मिलती हैं, एंटी शिप मिसाइल देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो मतलब ये जो मिसाइल है, मैं ये बोलूंगा they are far superior than the missiles which are present on the Hangor class. मतलब ये हुआ कि अब हमारे पास वेपन के वाइज सुपीरियरिटी जो है आईएनएस submarines में देखने को मिल रही है, जो कि आपके पाकिस्तान को जो मिल रहा है चाइना से, उसमें ये सुपीरियरिटी नहीं है। एक और इंपॉर्टेंट चीज, ये दोनों ही मिसाइल जो हैं, दोनों ही submarine जो हैं, उनका वर्टिकल लॉन्च सिस्टम जो है वो नहीं कैपेबल है, मतलब वो आपके सरफेस की तरफ जो अटैक है वो नहीं कर सकती, बट हाँ दूसरी submarine को डुबाने का जो हिसाब है वो बड़ी आसानी से रखती है। Both submarine classes they carry the state of the art sensor suite, ठीक है, मतलब एक दूसरे को सेंस करना, दूर से ही एक आइडिया लगाना कि कोई और वेसल तो यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है, वो दोनों के पास ही है। और अगर मैं हंगोर कैपेबिलिटी की बात करूं तो वो बहुत ज्यादा पब्लिक में अभी अवेलेबल नहीं है, बट हाँ जो चाइना का एक्सपीरियंस रहा है वो ये बताता है कि चाइना परफेक्ट टेक्नोलॉजी कभी भी ट्रांसफर नहीं करता।
और इसकी वजह से जो चाइना का 39, 39 submarine जो है आपका, उसकी अगर कॉपी भी की जाएगी तो डेफिनेटली वो जो सिस्टम है वो परफॉर्म जो है आउट परफॉर्म तो नहीं कर पाएगा, बट आईएनएस कलवरी वो आउट परफॉर्म कर सकता है। सिर्फ एक ही डिफरेंस है, AIP, एयर इंडिपेंडेंट प्रपल्शन। अगर हम ये एड ऑन कर पाते हैं तो हम काफी एडवांस्ड हैं। बट इंपॉर्टेंट चीज ये है कि हमारा कंपैरिजन पाकिस्तान से नहीं है। अगर हम इस तरीके से एडवांसमेंट करेंगे तो चाइना हो सकता है पाकिस्तान को इस टाइप की और submarine भी सप्लाई करे। और चाइना ये जो सप्लाई करता है इसमें पाकिस्तान का कोई खास रोल नहीं है। चाइना इवन खुद अपनी प्रेजेंस इंडियन ओशन में बनाना चाहता है। तो मेजर कंसर्न पॉइंट ये नहीं है कि पाकिस्तान को ये मिल रहा है, कंसर्न पॉइंट ये है कि पाकिस्तान के थ्रू चाइना इंडियन ओशन में अपनी प्रेजेंस को बढ़ाना चाहता है। मे भी हो सकता है, काफी बार ऐसी न्यूज भी आती हैं कि जो डेटा शेयरिंग है और डेटा लीकेज जो है वो यहां से देखने को मिल सकता है। तो हो सकता है चाइना अपनी ऐसी टेक्नोलॉजीज इसमें यूज करे जिससे कि पाकिस्तान को तो डेटा मिले ना मिले, लेकिन चाइना उससे इंफॉर्मेशन जरूर टेक आउट करने की कोशिश कर सकता है। तो इंडिया को एक्स्ट्रा अटेंटिव रहने की रिक्वायरमेंट है और थोड़ा एक्स्ट्रा एडवांस रहने की रिक्वायरमेंट है, क्योंकि हमारा कंपैरिजन पाकिस्तान से नहीं चाइना से है। और आज के टाइम पे अगर मैं देखूं तो चाइना ये चाहता है कि वो सुपर पावर बने, और लेकिन सुपर पावर बनने के लिए उसको साउथ एशिया वाले नेशन के अंदर डोमिनेट होना पड़ेगा, और एक ही दुश्मन नजर आता है उसको, India. That's why India need to take better step for the technological advancement. आपका क्या मानना है इस पे? क्या हमारा कंपटीशन पाकिस्तान के साथ में है या फिर we are in comparison with China not with Pakistan? Do share your views over the comment section. इस सेशन की पीडीएफ आप कपिल भारद्वाज फॉर यू से डाउनलोड कर पाएंगे and this is my insta handle, आप मुझे यहाँ फॉलो कर सकते हैं। Thank you very much, best wishes.